नमस्कार में रीमा पिसाद इस वक्त बड़ी खबरों का सिर्सला हम आगे बढ़ाएंगे इसके साथ ही यूकरेन के सैलिक भारी तादाव में टैंक और हत्यारों के साथ पेर्स्टोन रवाना हुए हैं क्या जंग में रूस के बसीने छूट गए क्या युद्ध का एलान पुतिन पर भारी पड़ा क्या हार के मुहाने पर खड़ा है रूस ये वो सवाल है जिनका जवाब सिर्फ पुतिन जानते है क्योंकि जिस तरह की तस्वीर अब युद्ध के मैदान से निकल कर सामने आई है वो पुतिन का साथ देने वाले देशों को भी परिशान कर सकती है 24 फरवरी को युद्ध का आगास करने वाले पते इतने कंजोर कभी नहीं दिखें उनकी सेना कभी हारी हुई नजर रही आई कभी रूस के टैंक तबाह होते रही दिखें जो 24 घंटे के भीतर हो गया आपको युद्ध की एक एक तस्वीर दिखाने जा रहे हैं जिससे आप पुतिन ने अपने सेनिकों को आदेश दिया कि वो क। लिखें को परिशान कर के रख दिया है और वो कोई बड़ा कदम उठाने वाले हैं इसलिए यूकरेन के कबजे से खें छीन लेने के बार आखिर क्यों वो यहाँ से अपने सेनिकों की तादात कम कर रहे हैं लेकिन इन सब के पीच जिलन्सकी कोई मौका नहीं छोड़ना चाते यूक्रेन की सेना फूँख फूँख कर कदम रख रही है और पुतेन के एलान के साथ ही यूक्रेन के टैंक खेरसोन इलाके की तरफ पड़ रही है यूक्रेन की आर्मी, फ्रेंच वीएबी और ब्रिटिश हस्की के साथ सा कई खातक हत्यारों का जखीरा लेकर खेरसोन की तरफ बढ़ रही है और उमीद जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में खेरसोन पर एक बार फिर से यूक्रेन का कबजा हो सकता है लेकिन फिर भी तुनिया है कि आगर पुतिन ने ये कदम क्यों उठाया वही तकीव इंडिबेंडेंटन डाम की यूक्रेनी निउस्पेपर ने खबर दी है कि पिछले 24 घंटों में यूक्रेन की सेना ने रूसी सेनिकों और सेन उपकरणों और गोला पारूद डिपों के साथ नो इस्थानों पर हमला किया यानि पुतिन की सेना को भारी नुक्सान पहुंचा है और पहले ही इस बात का अनमान लगाया जा रहा है कि पुतिन के पास तबाही का जो सामान मजूद था वो अब खत्म होने की कगार परा चुका है जिसमें ड्रोन से लेकर मिसाइल तक शामिल है और यही वज़ा है कि जो धार युद्ध की पिछले कुछ महीनों से दिक रही थी वो कम होती जा रही है ओर एक एक कर हर मुझे पर जिलींस्की की सेना पुतिन की सेना पर फारी पड रही है जिसकी दजी जिलींस्की का ताज़ा बयान करता है जो आनसे दीनों के खुछ ठामी का जिक रही है दो लिए, जात चा कर्ब है, जात्पो़िक एक तरफ जेलंस की एक अच्छी खबर का जिक्र कर रहे थे तो वहीं एक वीडियो भी सामने आए जिसमें कुछ सैनेक रूस के जंडे को उतारते हुबे नजर आए इस वीडियो को लेकर दावा किया गया कि ये वीडियो यूक्रेन और रूस बॉडर का है जहां यूक्रेन के सैनेकों ने अपनी मजबूती का प्रदर्शन करने के लिए एक फोल पर लहराते रूस के जंडे को उतार दिया वहीं खेर सौन में कमजोर होती पुतिन की सेना को लगतार यूक्रेन की तरफ से जटके मिल रहे हैं इस पीच दावा किया गया है कि खेर सौन में रूस और यूक्रेन के सैनेकों का आमना सामना हुआ यूक्रेन ने रूस के सैनेकों की जोली पर सबरदस्थ हमला बोला रूस के सैने सामानों को तभा कर दिया रूस की कई बोट इस हमले में पूरी तरह तभा हुई एक के बाद एक जटके पुतिन को अब युद्ध के मैदान में मिल रहे हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह मानी जा रही है पुतिन का हत्यारों का ज़कीरा खत्म होता जा रहा है कि पुतिन को पहले लगा था कि वो जल्दी यूकरेन को इस जग में हरा देंगे लेकिन ये युद्ध इतना लंबा और रूस के लिए घातक हो जाएगा इसके बारे में शायद कभी पुतिन ने भी नहीं सूचा होगा